जय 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 देवाद रेवस्ती चंदाप्र भगवाने के जय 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 बुले देवाद रेवस्ती चंताणी पाणशनात भगवाने के जय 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 बोले शंत शिरो मनी गुरु आ राचेर शिरी विद्द्याश शंगर जी महराज के जह जहां कर हम कर पाएंगे स्वमोषण का साक्षात कर और जान पाएंगे कैसे होगा जीवन का उद्धार ऐसे तीरतरा संबेशिक्र की तलटी में स्तित आत्मिकाश का दिविश्दन जैई शिद्धानतों की वैग्यानिक प्रियोश्याला जहां बोलेगा शमोशन और जहां पंचेयतन सेरी में आदभुत अतिस्वेकारी जिनाले जिन्मंदर का निमा श्वागत करता है और चलते हैं सायम कालेई शंका शमधान का कारिकम प्रारम करें उसके पूर्व पारश चैनल और प्रमाणिक एप के माद्धम से जो इस कारिकम को देख और चुन रहे हैं उन सवी की ओर से आप पूरे भारत पर से जो स्रावक श्रावी का यहां पर उपस नमोस्तो नमोस्तो आए गुरुवर के आशिरवास से हम और आप शंका शमधान का कारिकम प्रारम करें और पहले प्रशने के लिए आईए शंका स्रमधान का कारिकम हम प्रार्म करें प्रतम प्रस्ट के लिए मैं संजय जी को अमंतित करूँगा रामगड से और उसके बाद तयार रहेंगे हमारे गुनायतन ट्रेस्टी आरण जी गंगवाल राची हाजे संजय जी रामगड के पस्जाद श्रीमती कुश्म जी जैन तयार रहेंगे संजय जी रामगड और तयार रहेंगे श्रीमती कुश्म जी हाजे गुनायतन ट्रेस्टी तयार रहेंगे अशित अर्चना वेनाडा कोलकाता अगले प्रस्ण के लिए पूच जी गुरुवर के चर्णों में नमोस्तू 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 समस्ट रगामगड दिगंबर जैन समाज की ओर से नमोस्तू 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 गुरुवर मेरा सवाल ये है जो वर्तमान इस्थिती अभी हमारे भारत वर्च की है लगबग आज से तीन सो साड़े तीन सो साल पूरू भी यही इस्थिती हम देखते आएं है उस इस्थिती से उबारने के लिए एक यूप पुरूस ने जनम लिया जिसने ये उस समय उद्गोस दिया आज वो मैं इस्थिती देख रहा हूँ कि हमारी आज धार्मिक और जो सामाजी की स्थिती है जो डेमोग्राफी है वो बहुत हद तक उस इस्थिती से मिलती जुलती है उन्होंने दूसरा उद्गोस दिया जो आज हमारी सबसे गौरफ साली रेजिमेंट का धेवाक्य है युद्ध घोश है देह शिवावर मोही है शुब कर्मन ते कभुहून तरों जब जाए लड़ू अरिसू रण में निश्चे कर अपनी जीत करों मैं इस सामई सवाल के परिप्रिक्ष में जिस तरह उस युग पुरुस ने पुरे समाज को जग जोर के रख दिया था आज मैं यह स्थिति पाता हूँ कि हमारे समाज में पुरे हिंदू समाज में पुरे जैन समाज में एसा कोई युक पूरुष पूरे समाज को जग जोड़ने के लिए क्या उपलब्द है आपके संदर में मेरे दो पंक्तियां कहूँगा कोई कंस सताता जग को कोई कृष्णा बचाते हैं कोई कंस सताता जग कोई कृष्णा बचाते हैं जब जब रामन सोर मचाता राम दौड कर आते हैं कोई कंस सताता जग कोई कृष्णा बचाते हैं जब जब रामन सोर मचाता राम दौड कर आते हैं तब तब लौकुस पैदा होते हैं, जब जब गीता रोती है, जब जब सीता रोती है, घोर अधरमों के पलने पर गीता पैदा होते हैं. और मैं इस बात को लेकर आश्वस्त हूँ, जब अती होती है, तो आनता होता है, जब जब परिश्चतिया बिगड़ी है, कोई न कोई युक पुरुष इस धर्ती पर आकर धर्ती के आंसू पोचने का कारिकिया है, अब मुझे पूर विश्वास है, जब भी समय ऐसा होगा, इस धर्ती पर ज़रूर कोई ऐसे महान पुरुष पकट होंगे, जो धर्ती का आसू पोचें, जब भी महराज की जए, अशित अर्चना बिनाड़ा कोलकता, उसके बाद तयारेंगी, आयूशी जेन इंदौर, नमुस्तु महराज जी, आपकी उपकार का कहां तक बुन महराज जी, आज इस सभा में जितने लोग बैठे हैं, उन सब के मन में सिद्चक्र महामंडल विधान करने का भाव रहता होगा, आज उन लोगों ने कर लिया, आपके प्रसाद से, महराज जी, हम लोग सुरू से सुनते आये, छोटे थे तब, कि सौधर मिंदर बनना है, औ और सिद्चक्र विधान करना है और एक प्रतिमा चड़ाना है, लेकिन आज के टाइम पे अगर सिद्चक्र विधान करना है खुझ से, तो उसमें फैशन से ज्यादा कुछ नहीं होता है, कि हमको उसको देखना है, उसको यह ठाराना है, उसके लिए यह करना है, उसके लिए करें आप इस पे थोड़ा सामनों को बताईए देखो ऐसा है सेद्चा के विधान की महिमा सरवग्याद है और सभी करते हैं और मुझे संस्कृत का विधान बहुत प्री है क्योंकि इसमें जो आनन्द आता है वो आम विधानों में आता लिए तो पहले मैं संस्कृत का विधा गद गवस्ता है सौधर मी जालिक बनाकर एक मंडली विधान हुए सम्मेज सिखर में अनिक बार हुए फिर जैपूर में हुआ उसके बाद दाता में हुआ और फिर किसनगल में हुआ एक मंडली विधान हुए उसके बाद भिंडर जब हम गए भिंडर में विधान करने की बात आई तो दो तीन लोगों के मन में भाव आया कि हमको इस विधान का मुख भागिदारी दे दी जाए तो मेरे मन में आया कि सिद्चक विधान हर वेक्ति को अपने दरबशे करना चाहिए और उसका संपून लाब उसको मिनना चाहिए तो क्यों न हो इसे बहु मन्डली बना दिया जाए तो हमने चोबिस मन्डली डिक्लेयर किया अरतालिस मन्डली करना पड़ा तुरत लोग आये और ये पहला प्रियोग था जो भिंडर में अरतालिस जिगा स्री जी को विराजमान करके ऐसे ही मन्डब बना कर लोगों ने विधान किया अरतालिस मन्डली अरतालिस मन्डली था अरतालिस मन्डली विधान अट्टन्त भव्वता के साथ संपन हुआ तो वो प्रियोग बहुत सफल दिखा तो मुझे लगा कि इससे अच्छा क्या है और तालिस परिवार को एक साथ विधान संपन्द करने का सो उसर में लिया तब से फिर ये विधान की परंप्रा चली बावन गजा में 84 मंडल तक हुए रतलाम में बावन, बावन गजा में 84 चौसाथ और चौरासी और भुपाल में भी 84 मंडली हुआ अब 108 की बारी है और जब भी होगा होगा तो इसमें एक बात बिलकुल सही है जितने लोगों ने अपनी सहवागिता विधान में दी पूरा परिवार हर कोई ने अपने अपने रिस्तेदारों को भी एक सीमा बुलाया आपको कोई टेंसन नहीं न खाने की न पीने की न रहने की आपका एक ही काम भगवान का भजन करना तो ये एक बहुत अच्छा मौका है और ये एक बहुत अच्छा प्रियोग एक अलप राशी में सारी शुदा है और फिर ऐसम र मैंने इसले बी किया कि फिर कहेंगे हरकों कहेंगा मराज आप बिधान कराऊं, बिधान कराऊ तो साल अफर मेरा एक़ी काम रह जाएगा तो वो संभाव नहीं है तो ऐसे भी और लोग जो बीच में बिधान कराने आते हैं मैं उसमें उपस्तित नहीं हो पाता बस अश्टानी का अश्टानी का मंगल दिन है और उसमें मैं पूरा विधान आप लोग देखते हैं छोड़ता नहीं हो विधान करने के बाद ही सारे कार होते हैं आज का विधान बहुत अच्छे से संपन हुआ जितने लोग इस विधान में समेलित हुए हैं उन सब को आशित बाद आखरी में दूगा में अभी तो आज का कारकम और होने दो लेकिन निश्चित आज तुम्हारे सवाल के माधब से जरूर कहूंगा कि अगले विधान के लिए अभी से मन बना के रखो ताकि यहां घोसना होते ही तुम्हारा नाम प्राथमिक ताके साथ आ जाए और लोग लाब ले से करें बहुत बनी है चलिए आयूशी जेन इंदौर उसके बाद तेहर रहेंगे हमारे मुक मंदल पनियाज परिवार के विटिया नमान डाक्टर शुदीव जी आभाजेन दिल्ली नमुस्तू माराजी मेरे मेरे परिवार का और शुबदय जेन तीर्थ की तरफ सापको बारंबार नमुस्तू माराजी मेरा प्रशन पुन्य और पाप को लेकर है पुन्य और पाप की जो रेखाएं होती है जैसे कि जो हमारे लिए पुन्य है वो थोड़ा सा ही जो जैन दूसरे होते है उसमें वो फूल चड़ाकर पाप हो जाता है सनातन धर्मे में जाएं तो पाप की सीमाई कुछ और होती है तो पुन्य पाप तै कौन करता है कैसिफ इसी स्रश्टी में पुन्य पाप होता है यह भगवान जी के बैंक में भी पाप पुन्य का अलग-अलग कोटा रहता है लेकिए बहुत अच्छा सौवाज आपके सवाल को मैं दो दिशा में लेकर जो पुन्य पाप की क्रिया और पुन्य पाप का फल पुन्य पाप का फल तो हमें इस पष्ट तयार दिखता है जब हमें अनुकूलताएं दिखती है तो हम उसके पुन्य के फल के रूप में देखते है और प्रतिकूलताएं आती है तो उसे हम पाप के फल के रूप में देखते है यह तो अनुआ है मैं समस्ता हूँ इसके संदर्व में ज्यादा कुछ कहने की जिल्वत नहीं है लेकिन जब पुन्न और पाप की क्रियाओं की बात करते है तो वो क्रिया अभी प्राए पे निर्फ़र करती है जैसे एक विक्ति किसी मुनी की हत्या करने के लिए तत्पर है और दूसरा विक्ति उसको देखकर उससे लड़ा रहा है और दोनों में लडाई हो रही है और दूसरे विक्ति ने उस विक्ति की हत्या कर दी जो मुनी की हत्या करने में तत्पर था अब मैं आपसे पूछता हूँ जो मुनी हंता है वो और जिसने मुनी हंत्या की हत्या की है वो क्या दुनों एक है पहला हत्यारा कहलाएगा और दूसरा मुनी रक्षक पहला उपसर्ग करता और दूसरा उपसर्ग निवारक उपसर्ग करता ने कोई हिंसा नहीं की और उपसर्ग निवारक से हिंसा हो गई फिर भी उपसर्ग निराक निवाराक पुन्न के सेट्षेत्र में जाएगा और उपसर्ग करता पापी कहलाएगा बात सुमते हैं तो बात क्या प्रकट हुई निश्कत क्या निकला कि पुन्न और पाप का शंबंध हमारे अभी प्रायस है हम कौन सी क्रिया कर रहे हैं उसके पीछे हमारा दिष्टी कौन क्या है सबसे ज़्यादा महत उसका है उसको हम देख कर चलेंगे तो सब बाते अपने आप प्रकट हमा महराज जिसे यह पता ही नहीं है कि वह पाप में आता है जो वेक्ति आत्म विमुग्द होकर जी रहा है जिसके जीवन में जीवन के सत्त सत्त का विवेक ही नहीं है उसके प्रबलपाप का उदय चल रहा है उसका पतन सुरिश्चित है नमस्तू माराजी डाक्टर सुधीब जीवन डिली अश्कवाति 영 वड़ेत इंटेस्टि शारंगाराजी शौलापुर नमस्तू माराजी नमस्तू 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 मैं सुधीब जैन मेरा नाम अभी तक ठीक नहीं आ रहा था आज तो नमबर आपाये तुम्हारा मेरे अहुभाग्य माराजी आपके दूसरी बार दर्शन हुए एक आज साल पहले जवलपुर में आपके दर्शन हुए थे मेरी माता जी आपकी बहुत बड़ी फैन है और 24 गंटे आपका शंका समाधान और प्रामानी कैप के तुरू नहीं आ पाई उनका अभी किटनी का उपरेशन हुआ था भी एक और सजरी उनकी जाते ही करवानी है लेकिन वो इस बात से बहुत दुखी है कि वो यहाँ पर आपके दर्शन नहीं कर पाई आकर के माराजी मैं शिखर जी बहुत सालों बात दूसरी बार आया हूँ बहुत इस तरीके की धारणाएं थी कि शिखर जी हम लोग दिल्ली में ऐसा सोचते हैं कि डेवलप नहीं है साफ सफाई नहीं है रहने की सुईधा काने खाने की सुईधा लेकिन यहाँ पर आकर के इतनी अच्छी सुईधाय मिली जिसका बिलकुल अंदाजा नहीं था जिस तरीके से खाना पीना और सबना मैं दो तारीक से आया हूँ पूरा साथ-ाथ दिन कोई असुईधा नहीं हुई जाकर के मैं जरूर दिल्दी में लोगों को बताँगा जो लोग मेरी तरह regular धर्म से नहीं जुड़े हुए है मैं पहली बार life में इतना बड़ा program मैं ने अटेंड किया है साथ-ाथ दिन का program कभी life मैं इस तरीके से इतना बड़ा विधान नहीं अटेंड किया और मेरे जैसे और बहुत सारे लोग है मेरे सरकल में, मेरे जेहन बंधू, डॉक्टर, मैं स्पाइन सर्जन हूँ, उनको ये बताना बहुत जरूरी है, मैं भी बहुत डर के आया था, कि इतने दिन क्या करेंगे, कैसे रहेंगे, और आता ही हम लोगों ने बनना भी की, मैंने पैदल बनना की, और कर पाया आराम से, दिक्कत नहीं आई, महराजी एक जो मेरी शंका है, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा साइन्स से जुड़ा हुआ हूँ, शुरू से मेरी एजुकेशन ऐसी है, तो बहुत ज़्यादा तर्क रहते हैं, हमारे, हमारी पढ़ाई शुरू स संस्क्रित पढ़िया, पढ़ देता हूँ, लेकिन समझ नहीं पाता हूँ, तो मुझे ऐसा रगता है कि मैंने इतना बड़ा विधान में पार्टिस्पेट किया, और इतने एक हजार चौबिस मंत्र और उनको नौनो बार है ना, लेकिन बिना समझें मैंने बहुत कम तो मैं आपकी माताजी को आशिर बात देता हूँ, अभी नहीं आई उनको बोलो इसका मलाल न रखे, इतना पुन्न गाड़ा करो कि अगली बार तुम अपनी माताजी को लेकर आओ, अभी तुमारे सास ससुर तुम्हें बुलाएं हैं, अगली बार तुम इन रब को बुला आप नौ दिन का समय निकाला, मुझे लगता है, तुम्हारा सुभोदय आगया है, तभ ही निकाल पाएं, समेज सिखर जी के विशय में जो तुमने कहा बिलकुल सही है, और इस तरह का संदेश लोगों के बीच जाना चाहिए, आप समेज सिखर जी हमारा मूल ती तिस्थर है, ऐसी कोई अववस्ता यहां नहीं है, जिसको लेकर के लोग चिंगता करते हैं, और अब इसके विकाश की शुरुवात हुई है, और मुझे लगता आने वाले दिनों में यह भारत के एक सेष्ट इस्थल के रूप में जाना जाएगा, यहां की विवस्ताओं को देकर, फिर भी वरतमान में इसका इंफरास्ट्रक्चर अच्छा है, और लोगों को प्रेरना लेनी थे हैं, आकर के आनन दे लेना चाहिए, और अपने जीवन काल में, एक बार तो सम्मेज सिखर की बनना करनी ही चाहिए, और जवानी में बनना कर लो, तो समझ दो आन तक बनना कर आपने जो सवाल किया कि हमारे लिए संस्कृत का ग्यान नहीं है और इतने इतने मंत्रों का उचारन करने का हमें क्या लाव मिलेगा, देखें, मंत्र के अर्थ को जानने की कोई जरुवत नहीं होती, मंत्र का मतलब ही होता है जो रहष्य हो, मंत्र यानी रहष्य है, उच मे होता है फोने टिकाता है धनी विज्ञानिक प्रभाव जब हम मंत्र का उच्चारन करते हैं तो उसके उच्चारन से जो धनी की तरंगे उत्पन होती है वो हमारी जीवन में बड़ा सकरा सकारात्म बदलाव लाती है मंत्र के उच्चारन से हमारी कर्म बदलते हैं नष्ट होत भाव में प्रशनता थी की नहीं बोलो भाव में बहुत प्रशनता थी परस तो वही प्रशनता आपके कर्म को काटने में निमित्त बनी और साइंस की भासा में मैं आप से कहूं तो यह पूछ जानना चाहूंगा यह प्रशनता आपके अंतस्रावी गंतियों के परिवर्तन के बिना हुई क्या यह मेरे लिए बहुत थॉट प्रणा प्रोवोकिंग और बहुत इस तरीके का एक्स्विजियंस रहा जो मैं सोचके नहीं आया था मैं वहीं आ रहा हूँ मतलब हमने यह मंतरोशार किया और यह पूरा समार हो हुआ इससे हमारे मस्तिष्क में जो हमारे पिटूटिरी ग्लैंड है और आपके जाकर के अड्रिनल गंती है इन गंतियों में जो साव हुआ वो पॉजिटिव हुआ उससे हमारे मंदर प्रशनत आई तो वो परिवर्तन मंतर के उच्छारन से हुआ इसका मतलब हमारे सरीर में कोई क केमिकल केमिकली परिवर्तन हुआ और उससे हमारे कर्म जड़े ऐसा मान करके चलना चाहिए तो मंत्रों का धन्यात्म कसर होता है सब्द की शक्ति अपार होती है और जब हम किसी भी मंत्र को निरंतर दोहराते हैं तो उसकी आवरत्या वढ़ने से रिपिटेशन वढ़ने से उ थां ने फिर सामान रूप से मंत्र का उच्छर नी किया सिद्च्र की स्थाप्ला करके मंदल की साक्षी में अप सब मंदल में बिजाक्षा रखिवे अप उनकी सब इस्थापना करते सारी मांत्रिक सक्तियों की चेहした प्रतिश्था आज मुझे। श्रप्रदुमान है क्या आज उन्होंने मुझे एक फोटोग्राप दिखाया इसी स्टेज का उनके पास एक डिवाइस है यह पेसे से डाक्टर है पर बास्तू के विशे में ही एकाम करते डाक्टरी नहीं करते तो यह एनर्जी स्कैन करते हैं आप इस मंच की एनर्जी को देखिएगा तो हत्प्रब रह जाएगा यहां की उर्जा मैं चाहता हूं प्रद्यमन अगर संभावत पुरी दुनिया को दिखादवाज बजय हो सकता है चलो जब तक मैं इसके प्रश्ण को कंटिन्यू करता हूं साथ बैठ कर समुह में मंत्रोचार करेंगे तो इसका परणाम तो निकलेगा है ना तो यह चीजे हैं इसलिए मैं सभी से कहूंगा इसमें दिमाग मत लगाना बल्कि अपने दिमाग को घर में रख कर आना दिमाग लगाओगे तो भक्ती करी नहीं पाओगे उसको आप अप अपने घर रख कराओ फिर देखिये उसका क्या प्रभाव पड़ता है और यह भाव विशुद्धी का कारण बनेगा और मुझे पूरा विश्वास है मैंने अभी एक वाक कहा था कि लगता है तुम्हारा सुभोदय आ गया और मुझे तो ऐसा दिख रहा है कि विधान तु जीवन को बदल दे जिससे हमारी श्रद्धा बहु गुनित हो जाए जीवन में परिवर्तन आ जाए यही हमारी सबसे बड़ी उपलब्दी है और और सबसे बड़ी उपलब्दी तुम्हारे यहां की तीन पीड़ी बल्कि चार पीड़ी एक साथ धरम ध्यान कर रही है यह नन्ने मुन्ने बच्चों में भी जो संसकार आज डलेंगे वेकालांतर में बहुत गुनित होंगे बहुत बहुत आशिरवाद आप बिनोध जी पूछ लेज़े है अबले प्रशने दियर अनराग जुही जी के शुकुत्तर योग जैन और उसके बाद बिनोध रंजना वि जाती है और उसका पुनर जनम कैसे होता है देखो बहुत सवाल बहुत अच्छा है और इसे समझना चाहिए एक शोटे से लोखो भी इससे बहुत कुछ बहुत प्राप्ट हो सकता है हम लोगों का इस स्थूल सरीर के साथ दो सुक्ष्म सरीर और होता है एक वो जिससे हमारी बॉडी का टेम्परेचर मेंटेन होता है उसको बोलता है तेजस सरीर समझ गया और दूसरा एक सरीर है कारमन सरीर जो हमारे संसकारों का सरीर होता है समझ गया जिससे हमारे संसकार बनते और पलते हैं हमारी जब मृत्य होती है तो हमारा इस तूल सरीर यहीं छूड जाता है और हमारा जो संसकारों का सरीर है वो एक जन्स्थान से दूसरे जन्स्थान तक हमें ले कर जाता है हम संसकारों के सरीर के थूरू नए जन्स्थान में जाते हैं कहा जाते हैं जिसको हमने पहले से ताय कर रखा है जहां का हमने कर्म पहले बांध रखा है जो संसकार हमने जमा रखा है तो ये संसकारों का सरीर जिसको सास्त की भासा में कार्मन सरीर कहते है वो हमें यहां से वहां पहुँचा देता और तुरत पहुँचा देता है उसमें टाइम नहीं लगता और वहां पहुँचते ही हमारी आत्मा अपने पास कुछ बिशेश प्रकार की सक्ति प्रकट करती और उस सक्ति के बलपद हम नए फूर सरीर के निर्मान की प्रोसेश सुरू करते हैं पिर सरीर बनता है फिर इंद्रिया बनती है फिर स्वास पर स्वास लेने क्या हम सुरू करते हैं स्वास लेने की छमता आती है, फिर बोलने की छमता आती है, फिर सोचने की छमता आती है, ये सब चीजें हम अपने जन्म के कुछ ही मिन्टों में प्राप्त कर लेते हैं, और उसके बार फिर पूरे जीवन हम अपने इस सरीर के माध्यम से काम करते रहते हैं, समझ गया है, और यह बहुत अच्छा सवाल है और लोगों को इसकी जानकारी होनी चाहिए पूरे स्क्रीन में उसको आप इस्टे अभी की अभी तो पॉसिबल नहीं है अगर हो पॉसिबल तो करके दिखा और मज़ा तो तब आएगा कल को सिस कर सकते है महारेश्री वो सैट अप करना इनों ने इसका एनर्जी के स्कैन की थी और यह देखा कि इतनी अधिक एनर्जी तो जब हमारे भाव तरंग अच्छे होते हैं तो इसका प्रभाव तो होता है Sandeep जी आपको मंत्रों का एक प्रभाव बताता हूं हाँ सुदीप ठीक तो हम लोग उनीस तो छियानिवे में पिंड्रे में एक पंचकलानक करा हैं सुदासन्जी के गाउं में चोटा सा गाउं है असी पचाशी परिवार और वहां का पंचकलानक बड़ा इतिहासिक पंचकलानक था गजड़त हुआ एक चाली सेकर की समतल पहाडी थी उस पे आयोजन था और उस आयोजन में पच्चीश किलो मिटर की परिदी के हर घर में मेहमान थे पूरा ट्राइवल एरिया आदिवाशी इलाका लोग जब उस पंचकलानक में आये तो अगर उनको कहीं बजारी में काम तो सब कहते हैं हमारे यह पाहुन आये वे हैं जबर्दस्त लोगों की उमंग थी हमने पच्चीश पच्चीश हजार लोगों को संबोधा है वहाँ एक साथ और दूमें सब आदिवासी जन्मक अल्यानक के दिन ऐसा हुआ कि जन्मक अल्यानक का जहां जन्मा भी शेक था वहाँ हमारे समाज के आर दस हजार लोग थे और पंडाल खचा खच भरा हुआ था तो मुझे अलग से प्रवचन करने जाना पड़ाओं के दिए उस वर्ष पूरे इलाके में इल्ली का जवरजस्त प्रकोप था फर्वरी महने की बात थी फर्वरी में इनका पंच्ची लानक था इल्लियों का इतना प्रकोप था कि पूरी कि फसल तहस नहस हो गई थी तेंगि सुदर्सन साक्षी है इसके आप सुनकर ताज्यूब करोगे पिंडरे के चारो तरफ पच्चिश किलो मिटर की इराके में चने और मसूर में दुबारा फूर आ गए और रिकार्ड फसल अब मुझे नही मालूम यह कैसे हुआ लोग ने मुझे का तो मैं तो यही कहां कि इतने सारे लोगों की सदभावना का प्रताफ यह निकला कि यह चमतकार घटकिया तो मंत्रो चार का बहुत गहरा अशर होता है और जहां भी इस तरह के सामोही करुष्ठान होते हैं हमें उस बाइबरेशन को फिल करना चाहिए उसका जो प हाँ और अगले प्रेस्के आवंतित कर रहा हूं शिर्मेशन रख्षक शेट विनुद रंजाजन विलाशपूर उसके बाद तैयार हैंगे अगले प्रेस्के लिए एड़ुकेट चैंचल जी टोंगया हाई कोट राची मैराज जी के चरणों में मेरे परिवार की ओर से ति इसले बार जब अनुज ने कटनीव बिधान कराया था तब भी उसने हमें निवन तर्क दिया था यह नहीं पहुंच पाया इस बिधान में बैठने के बाद मैंने यह पाया मैंने भी कई वार बिधान कराया महराजी मैं अपने जीवन में 20-25 सिदक बिधान अटेंड कर लुका हूं पन्तु जितना अच्छा यहां पर लगा आठ दिन पता ही नहीं चले कैसे चले गए यहां तक सोचता था बादा वजे विधान खतम हो जाएगा फिर क्या करूँगा कैसे समय वितीत होगा तुम्हें कल अनुष से बोल रहा था इतना विजी सेडूल किसी भी ध आपका ते फिर से नमोस्तु करता हूं आपसे आथीवाज चाहता हूं वहराजी मेरा प्रसने है संखा है नाट प्रसने कि जैसे मेरे बड़े भाई उत्तम जैंजी मेरे भतीजे अनुराग अनुज ने इतना अच्छा योजन किया मेरे पूरी परिवार को बोलाया निश्य की से कनेक्टेड एक प्रसनोरे मेरा जी मेरा हम लो關係 अपिराजपुर में एसा बहुत से मेराज जी जो उन आपने मंदिर बनवाया है और उसमें जो प्रतिमाई विराजमान की है तो जो प्रति दिन मैं चन्दिग्री में मैं विजे सिकर बनाने का आशिवाद प्राप्त हुआ है। पहले मैंने गुरू जी को 2011 में आहार दिये थे। उसमें मैंने पांच कुछपना की थी कि मैं सिकर में लगाऊंगा। गुरू जी ने बोला ठीक है फंट की कमी थी उनने पांच कुछ में ले लिए और अभी मेरे को आशिवाद दिया है कि अब तुम्हें सिकर अकेले बनाना है। कोई बात नहीं मैराजी उनकी आशिवाद से सब आ रहा है। मैंने उनको कविटमेंट कर दिया एक साल में आयक पर सिकर बनाके दूँगा। सिर्फ मेरा यह जो कॉस्चन है मैं कई वहराजी को बात जाता हूं सभी बोलते दिए आपने मंद्रे बनाया है प्रतिमा विराजबान की है तो आप नियम से नरक नहीं जाएंगे। क्या ही सत्य माराज जी और हम लोगे जो इक्षा है कि हम भी स्वर्व में दियोंबने ऐसा ना हो कि हमनारी जीमन बतीत करना पड़ए या और कहीं जाना पड़ internships तो उसके लिए हम लोगों को और आगे क्या करना चाहिए तीसरा एक तीसरा वराजी मैं जो आप से कॉस्टन किया मैं पिछले दस साल से सोच रहा हूं कि मेरे को बिधान कराना है उसमें बिलासपुर समाज प्लस परिवार वालों को जोड़ना है क्या मैं ऐसा मानूं कि मेरा अभी तक संयोग नहीं बना तो मैं विधान आयोजित नहीं करा पाया वो भी मेरे को सिखर जी में कराने की इच्छा थी आज मेरे बतीजी लोगों ने कराया मैं बहुत प्रिसंद हूं मेरे को बहुत गौरानमित मैसे सोरा जवाब बोलते हैं कि कोईला परिवार की चार पी तीन सवाल एक सवाल में पहले तो मैं यह कहूंगा आपने सबसे पहली बात कही कि आओ जन किसी ने किया हमें आवंतित किया हम आकर के बिधान में सभागी हुए तो इसमें किसको कितना लाव मिलेगा तो देखो भाई जिनने बुलाया उसको तो पूरा हंड़ेट और तुम्हारा भी तुमने आपकर के जो पूजन विधान किया जितने लोगों ने किया उनका पुन उनको मिलेगा लेकिन आपने जितना कमाया उसका सवा सोला परसेंट इनके खाते में जाएगा वो एडिशनल इसने अकेले आप जो करोगे वो आपका लेकिन किसके निमित उसको अदिशनल बोनस मिलेगा, आपका आपका आप जोच किया हरा हमारा घड़ जाता है लेकिन यहां नहीं, धर में का गुछ ऐसा, एक बार खुल जाता है, तो चलता रहता है, और उसके रुप सारे कायर होते हैं, उसको देख करके हमे चलना चाहिए। तो यह बात तो हमें समझना चाहिए, कि धार्भी कायरे में, हम जब करें, अकेले न करें पने साथ जितने गोगों को साभागी बना सके बना है, ठीक है ने, अब आप लोग तो अपना बोल रही है है, अब हमगर अपना सोचे ले तो, तो फिर मिली रहा है, और फिर हमारे उपर भी है. कहा है सुरोप? तो सारा किरके एक अउंट ने जा रहा है? अब लोग इसको क्या बोलते है? चेन मारकेशिक्टिक्र सिटम होता है? बंढ ना, ने, चेन ने हो, खके मिशन होता है, इसमें एक दूसरे कटता जाता है. को है कि she your choice को है कि अ है ए तो ए सी चलता रहेगा तो यह तो अपनी आप चलता यह अ पर मेरा आप सब से कहना है धर्म का कार करते समय यह मद देखो की मुझे कितना पुन्य मिलेगा बहुत ध्यान से सुनना धर्म का कार करते समय ये कभी मत देखो कि मुझे कितना पुन्न बिलेगा धर्म का कार तो सदे इस भाव से करो कि ऐसा करने से मेरा जीवन पुन्न बनेगा मेरा जीवन पुन्न बनेगा मेरे अंदर पवितुत आएगी ये प्रयाश हमारे अंदर का होना चाहिए, तो बहुत बड़ा बदला होगा, आपने मंदिर बनवाया, बहुत अच्छा, और ये भी बिलकुर सही बात है कि कोईला परिवार का हमारे समाज में बहुत बड़ा योगदान है, और गुर्देव के आशिरबात से, संचालित सभी प्रोजेक्स में, ये लोग बहुत बड़ा बड़ा योगदान है, ये लोग जिने बिलासपूर की बात की अवर कंटक के मंदिर में इनकी मुख भूम का है ही, और कटनी में, अभी कोई उत्म चंजी के अनुज अनुज़ाग अनुज़ाग अनुज़ाश की में अनुज़ में किसी प्रिकार की उपकरण आदी को देना नित्त पूजा की शिर्नी में आता है, तो हमें इसे नित्त पूजा की रूप में देखे, जितने लोग भी ऐसा कर्म करेंगे, उनके खाते में प्रबल पुन्नाएगा, इसमें कोई संसे बाली बात नही है, ये चलता रहेगा, चलते रहना चाहिए, और जो आपने कहा कि हम लोग प्रतमा विराजमान कर दिये तो नरक नहीं जाएंगे, मैं आप से कहता हूँ, मैं ये बात नहीं कहूँगा, क्योंकि फिर आप लोगों को लगेगा बढ़िया है, एक भगवान विराजमान कर दो, और नरक से बचने का लाइसेंस मिल जाएगा, तो ये लालस तो मैं नहीं दूँगा, पर ये जरूर कहूँगा कि तुम एक प्रतमा विराजमान करोगे तो सेक्लों को नरक जाने से बचा लोगे, भगवान के मंदिर में जो आएगा वो पुन ही कमाएगा, पाप नहीं करेगा, इसलिए इसे धर मायतन कहते हैं, यहां कोई पाप नहीं करेगा, कोई अभागा आजाए बात अलग है, तो वो आएगा पुन ही करेगा, तो उसका पुन उसको नरक जाने से बचाएगा ही न, तुमको नरक नहीं जाना पड़ेगा, छोड़ो भगवान का मंदिर बनने वाला तो खुद मान बन जाएगा, हलका क्यों मानते हो, जो महराज ने तुम्हें बताया हो गलत बताया, उनको बो महराज सही फल बता, जो एक्शिवल फल है, इसलिए अपने पास सक्ती है, समय है, संसादन है, धन है, तो अच्छे कारे में लगाओ, ये द्रब लगेगा, तो केवल पुन म खमाएगा, इसलिए जब कभी कोई धर्म के निमित का कायर हो, बड़ चल करके हिस्सा लेना, समझ गए, इसलिए, मंदिर बनाने वाला नरक नहीं जाएगा, ये कहना मुझे नहीं जसता, लेकिन जो मंदिर बनाएगा, उने को को नरक से बचाएगा, इसमें कोई संसादन है जान भी बागी मारा जी बिनोच चाचा ने जो कोईशन आप से एक और पूचा था, उसका जवाब नहीं मिला उनको कि जितने लोग मंदिर में पूजा करने आते हैं, जो कोहला परिवार के दोरह बनाय गया है, बिलासपूर में, उसमा मुतर अधे दिया, सबका सबा सुला परशेंट जाता है खाते हैं चलो अगे एक मेरा क्वेस्टन ता माराज जी अब पिछले आठ दिन से जिस तरीके से यहां पर उत्सफ जैसा हम लोगों ने जीवन जिया मेरा यहां आने का बिल्कुल प्रोग्राम नहीं था माराजी मेरी टिकेट कहीं और की थी ग्यारा वजे सरह मेरा वस्तर दर्यक जी आ जा सकता है कभी कभी क्वें के होता है कको मंदेन लाइफ जातीर रूटिन लाइफ यू तो हम पुड़े अई हैं पूरे जीवन को सफके तरह कैसे जी एंग्यों अप्सब करुकर अगरे तो मैं कहह रहा था, फूरे जीवन को उत्साव की तरह बनाई रखने के लिए सुबा उठो, मन को प्रशनिता से भरो, भावना यूग करो, भावना यूग का एक छोटा संसकरन्त, पांच मिनट वाला है, पांच मिनट करके करने वाला, और रात में सोते समय पांच मिनट का है आप उसे महसूस करते हुए करो, और आज के इस दिन को मैं उत्साव की तरह जीओंगा, मुझे प्रशन रहना है, मुझे सहद रहना है, मुझे अनन्द में रहना है, ये बाग के बार बार दोराएं, उसका प्रभाव पड़ेगा, बहुत बढ़े हैं, और आईए आगले प मैं अब दिल्ली जाकर के कोशिश करूंगा, जो मेरे सरकल के लोग है, साइंस की वज़े से, साइंस और धर्म मैंने देखा है, बड़ा उपोजिट चलते हैं, जितना साइंस भरती जाती है, ये लोग धर्म से धूर होते जाते हैं, मैंने ये सब वीडियो फोटो अगरा अ होंगे हाई कोट, शोपोत शोरगी निर्वाल जी तोंगे राची, आपना प्रश करेंगे और उनके शम्मान के यमंतित करूंगा, शुनील जी अजमेरा और शुवाज जी सियो गुनायतन, शभी एक साथ जाए परिवार के शभी शदस, तालीब जाके इनका शम्मान करें, यह मैं पहुचा जल्दी पहले, ओवरीटिंग ने करना, एक्सरसाइज करना, योगा करना, तो मेरा बहुच छोटा सावाल है कि अपने जीवन में इस इस्सिप्लीन को कैसे लाए जाए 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 और इसको कैसे रखा जाए जीवन ताकि प्रोफेशनली और पर्सनली इसका अना फाइदा मिलता रहा है। परले तुम्हें चाहूंगा एक बार चंचल भाई का आप सब लोग जोरदार करता भनेशा मिलतान करें। यह हमारे समाज की एक अभरती प्रथवा है और बहुत तत्परता से इनोंने जारखंड के उच्छे नायले में अपनाए अच्छा इस्थान बनाया है। यह ऐसे ही के लिए वीगति को सब से पहली आभश्वकता है संकल्प से बन ले हम अपने आप में संकल्पित हो जाए कि मुझे एकाम करना हम नाग niez वारा लंच और धे हमेसा वारे सामने होना चाहिए जब अमने उस свое धेवन लक्षोन मुखी बनता है उसके सामने जब उसका लक्ष होता है तो अभी भटकता निया और लक्ष की प्राप्ति के लिए अपने आप उसके मन में नुशासन होता है जैसे एक उधारन दे रहा हूं यहां भी बिधान चला लोग साले पांच बजे से आ जाते हैं और उसमें व बिना किसी शुबधा के भी आ आ आ एंदर एक उमंग जागी, रुची जागी, और मन का संकल्प, कि हमें यहां विधान करना है, यह मेरे लिए जीवन भर की उपलब्दी है, लाइप टाइम अचीबमेंट है, तो प्रेर्णा हो, तो वेक्ति के मन में संकल्प हो, सामने उसका लक्ष हो, अपने कारियों के प्रती रुच्छी हो, तो अनुशासन की प्रेरा आपने आप चेके की, बहुत बनीए, पासुनिए, और आएनके शम्मान के लिए मैं मत्तित करूँगा, हमारे गुनायतन के शयुक्त महमंती, शुनील जी अजमेरा, और गुनायतन के शियोश प्रत करेंगे, और आप उनके शम्मान में ताली वजा कर उनके भावों की अनुदना करेंगे, निर्मान डिजी की रूप में जुड़ने का शुवाप प्रत किया, ड़क्टर अनुफ जी, नागेंद, कुमार जी, वंडी, इंदौर, अपने इस्तान में खड़े होके इन्हों निर्मान डिजी से जुड़ने का शुवाप प्रत किया है, और जिनके नमों की गुष्ट ना किया है, तो अगर उपस्तेते ने तो अपने इस्तान में खड़ोके गुर्वर का आशिरवाप प्रत करेंगे, तो आरी शा वीरा इवा, शिद्दार्ट कुमार शाय, वाशी शोलापुर जोरदार तलिवज़कर इन शवीखा शम्मान करेंगे और आईए मैं आमंतित करूँगा मंच पे उन सुधी श्रावकों को जिनने अपनी और से दान देकर अपने परिवार का बहुवान वढ़ाया है शर्प्रतम शौन दान दिरा है आमंतित करूँगा र अगर उपास्तेत हैं तो वे आएंगे और हमारे गुणायतन परिवार का शम्मान के लिए मैं बुला रहा हूं श्रीमान कालिजाजी शावडा जी अगंज और श्रीमान देवें जी अजमिरा गया गुणायतन श्रेकोश अध्यक्ष ये दोनों आएंगे हमारे शम्मान ने श्रीमान बिमल कुमार जी रेंड़ जेन इंद्रा पुरम गाजी अबात का प्रतीक चिने देकर शम्मान का कारिकम शंपन की और जोड़दार तारीव जाकर इनका शम्मान करें और आईए इसी करम में मैं आमंतित करता हूं जिन्नोंने शोन दान देकर अपने परिवार का बहुमान बढ़ाया है श्रीमान बिमल कुमार जी जेन इतो हो गए कोई दिक प्रत नहीं और आईए इसी करम में निर्मान मित्र के रूप में जोड़ने का शभाग जनल प्रत किया था श्रीमती कांता देवी धर्म पत्नी अजित पार्टनी नरेंद पार्टनी मुगल सराय शूरत अश्टानी का पर्वे में इनका नाम तो कल तो हो चुका था आए निर्मान शार्ती के रूप में श्रीमान बिजय कुमार श्रीमाशी शंतोसी अंकुर स्वाती आशिश देव्या दर्सी जैन सिवपरी अगर उपास्तेतन तो वे आए हमारी गुणायतन परिवार का शुकार करें और उनके शुमान के लिए में आमंत्यत करूँगा हमारी गुणायतन की उपात्य श्रीमान अनेल जी सेटी और श्रीमान अरुन फिल्यमान अरुट सब्सक्राइब आईए इनके शमान के लिए अनिल जी सेटि और शाथ में अरुन जी गंगवाल राची ही आएंगे हमारी में पॉन्यारीजक का शम्मान करेंगा हूंगा जोरदार तालिवजे करने करें इसी किनम में गुणायतन से गुणायतन चस्टी क्रूप में जढ़ने का जैने श्रवाग प्रात किया है मैं आवंतित करूँगा श्रीमती शरला जैन धर्म पत्नी स्वरगी प्रदीप कुमान आदित करती का जैन अदभी का जैन दिल्ली अगर उपास्तेत हैं तो वे आएं पनम पोज मुनिवर के शिचर में नमन कर यह आएंगे हमारे गुणायतन टश्टी श्रीमती शरला देवी परिवार का शम्मान का करिकम शंपन करेंगे इसी क्रम में मेरट से हमारे बीच गुणायतन टश्टी शीरिमान बीरेंट कुमार जी अपने परिवार के शाहत पुपस्तेते में चाहूंगा अवियाएंगे पारम पोज मुनिवर के शिचन मनवन करते हुगरवन्दा का शौभाग प्रात करेंगे और उनके शम्मान के लिए आवाद दूँगा शीरिमान प्रेमचेंजी प्रेमी कटनी और शीरिमान अरविंद जी राजा गुणायतन टश्टी जवलपुर ये दोनों आएंगी हमाजे शम्मान ने श्रीमान बीरेंट कुमार जी वीना जी उनका शम्मान का कारिकम शम्मपन करेंगे और आप जोरदार ताली वजाकर इनका शम्मान करेंगे और आईए इश्री करम में मैं आवाद दे रहा हूँ जिनोंने निर्मान मित्र से निर्मान बित्क्रूप में गुलाइतन से जड़ने का शुवात पात किया श्रीमान विजे कुमार जी अन्राग जिन इशनी है लता जैन एहमदावाद भीया पहले इनका सम्मान कर दो पहले इनका कर दो बाद में दूसरे का करना श्रीमान बेजे कुमार जी परिवाल का सम्मान हो रहा है और हम अंतित करूँगा हमारे श्रीमान शुनिल जी पहाड़े और आशोग जी सेटी ये दोना आएंगे हमारे शम्मान नी मेरट वालों का शम्मान का कारिकम शंपन करेंगे आए शुनिल जी पहाड़े हिद्रबाद और आशोग जी सेटी कोलकता श्री बीरंत कमार वीना जेन रीतेश रोमी शंजे वंदना अंकुर रुची जेन परिवार अरियंत जिलस मेरट श्रीमान बेपिन रेखा जेन इनका शम्मान का कारिकम हमारी श्रीमान पहाड़े शाव और शेटी जी कर रहे हैं आईए और आईए जिन्होंने इस महानुष्टान में अपनी और से पूजंद्रव आदी में श्रयोग प्रदान किया है श्री पदम चंजी रत्न प्रभाग अधिया कोलकता पूजंद्रव में इंक्यावन अजर रुप्या गुणायतन ट्रिस्टी श्रीमान माहिप्रसाज जी ट्रेंज रुप्या रीमा रवी आनोजेन गुणाव पूजंद्रव में श्रयोग प्रदान किया अशुक्स मंजन गुणगाव पूजंद्रव में 11 जाइज़ श्री दुलिप जी आनिमेश शरीता दुरगापर 11 रुपया शिरी शुलेखा जी विलाषपुर पूजंद्र में 11 जरुपे की राशी पनान की बहुत बहुत इनके भावों के लिए धन्नवाद और आईए चलते हैं पुने एक बार हम और आप हो तो गया है और आईए मैं आमंतित करूंगा अगले प्रश्मियेश हमारे गुणायतन टर्ष्टी मेरत से स्रीमान बीरेंद कुमार जी मीना जैन परिवार और इसके बाद तैयारेंगी गुणायतन टर्ष्टी शीरिमान अरुण जी गंगवाल राची नमोस्तु गुरू जी तमोस्तु गुरू जी महराश्री हम अभी जलाई में आपके दर्शन करने आये थे तभी से हमारे परिवार का ये भाव था कि पूर साब परिवार आपके दर्शन करने के लिए आएंगे तो आपके आश्री वसे सभाग्य हमारा आज पूरा हुआ है कि हम साय परिवार आपके द्रश्णों के लिए आए है महाराश्री हमारी एक शंका है कि कोई भी माता पिता जो होते हैं मतलब बच्चे उनकी कमजोरी होते हैं महाराश्जी जिनके लिए वो सब काम करते हैं तो महाराश्री हमें ऐसा क्या गड़ा चाहिए कि जो हमारी कमजोरी पूरी हो जाए वरत देखे बहुत अच्छी बात है कि आप पुरे परिवार के साथ यहाँ आए और मैंने सुना है कि तीनों दुकाने बंद करके आए पूरा घर एक साथ आए है बहुत अच्छी बात है अर मेरट के एक प्रतिष्ठित ज्वेलर होने के उपरां प्रतिष्ठान बंद करके आना प्रतिष्ठान बंद करके आना एक अनुकरणी यह पहल है बहुत बहुत आशिक आप ने जो सवाल किया और एक कहा कि बच्चे हमारी कमजोरी है मैं इसे आपको सुझाओ देना चाहूँगा कि बच्चों को कमजोरी मानने के जिगा उन्हें ताकत बना लगा बच्चे आपकी कमजोरी नहीं बच्चे आपकी ताकत है बसरते आपने उनकी सही तरीके से पालन पोशन किया हो उनको अच्छे संस्कार दिया आराश्री वह बास सही है लेकिन कहीं बार माताप जैसे मैं अपने लिए कहती हूँ कहीं बच्चों के लिए जैसे अपने माता को कभी जूट बोलना पड़ता है मैं आ रहा हूँ मैं आ रहा हूँ आपकी सेंस में कमजोरी कहने हैं मुझे पता है पर मैं पहले आपके वाक़ को संसोधित करना चाह रहा हूँ और हमें अपना दृष्टी कौन बदलना चाहिए बच्चे हमारे कमजोरी नहीं बच्चे हमारी ताकत है और उस ताकत का हम अगर सही लाव ले तो फाइदा है तो हमें उस ताकत का सही लाव लेने की कला अपने भीतर विक्षित करनी चाहिए और उसके लिए हमें कुछ नहीं करना है बच्चों का लालन पालन सही ढंग से करने की कोशिश करनी यदि वैसा लालन पालन हम चीक तरीके से कर ले तो हमारा जीवन बखू भी अच्छा बन जाए और हम अपने जीवन में बहुत अच्छा आदर्स उपस्तित कर सकते अब रहा समाल बच्चों के कारन बहुत जगा आप लोगों को कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता है मैं कहता हूं यह बच्चों के कारन नहीं होता अपने मोह के कारन आप बच्चों की भविष्य को ठीक बनाए रखना चाहते हैं तो आप बिल्कुल धर्मनिष्ट और संसकार निष्ट करके काम करें उनकी अच्छित मांगो को कभी पूरा न करें और उच्छित में कोई कमीन होने करें बगाडता है मोह समझ गया है अपना बच्पना याद करो तीन चार भाई बहन होंगे ठुके पिटे भी होंगे खुब जम के मजबूत हो गए इसी लिए तो अब आज एक ज्यादा से ज्यादा दो अब जो बच्चों के लालन पालन का तरीका है बिलकुल अलग है पहले बच्चों को समय मिलता था अब पैसा देकर लाट खरीदा जाता है समय ने है संसकार कैसे है इसलिए जो ताकत बननी चाहिए वो कमजोरी बन रहे है अब बच्चे भी बहुत होशियार है वो भी इसका पूरा फायदा उठाने लगे है बहुत छोटे उम्र से ही बच्चों में ये च्छना आ जाता है और वही उनका बटाधार है इसलिए घर परिवार का बातावरं अच्छा बनना चाहिए बच्चों के साथ मार पीठ हो मैं ऐसा नहीं कहता हूँ पर मैं इतना जरू कहता हूँ कि हमारी नीती सास्त्रों में जो बाते कही गई है उनका पालन होना चाहिए ला लिये च्छत वर्सानी दस वर्सानी ताडिये जायते तू एक आदे सोड़ से वर्से मित्र वत्समाचरे चार साल तक बच्चे को पूरा लाट प्यार दो और उसके बाद जाए दस साल तक फुल कस्टडी में रखो ताड़िये और नीती कहती है लालनात बहवह दोसा ताड़नात बहवह गुना तसमात सिश्यम चा पुत्रम चा ताड़िये नतु लालिये डाट में बहुत गुन है और लाड में बहुत दोस है इसलिए शिश्य हो या संतान इन दोनों को ताड़ना दो डाट लगाओ लाड जादा मत दो नहीं तो बिगल जाएग तो अगर मोह कम होता है तो चीजे अपने आप विवस्तित होगी और जीवन का अक्रम आगे बढ़ेगा ठीक है ने चलिए नमोस्तु महाराज श्री गुनायतन प्रिवार के शवी टर्ष्टी साथ में एंशी जैन साब एनल जैन साब शवाजी सियो ये शवी आएंगे और हमारे दैयोदय महाशंकी परम संदक्षक शेष्ट विनोज जी विलाशपूर राष्टी अद्ड़ शिनिवान प्रेमचें जी प्रेमी और शुनिल जी अजमिरा प्रायंती मंत्री जहारखंड विहार गुनायतन परिवार के ओर से जो आपका सयोग जीव दैयक लिप राप्त हुआ है उसका चेक आज इन पदादिकारियों को परदान करेंगे नमस्तु गुर्वर नमस्तु देवेंजी अजमिरा सयोग्त कोशा अध्यक्ष गुनायतन गया अनिल जी सेटी ओफ आध्यक्ष गुनायतन हजारी बाग और डबुजी कार्शलवल गुनायतन टेश्टी गया ये शवी आएंगे पदादिकारी शीरिमान अरविनी जी राजा गुनायतन टेश्टी अच्छा ये शवी मिलकर हमारे दैदो महाशंके परमसंदक्षक शेट बिनोजी और राश्टी अध्यक्ष श्रिमान प्रेम चेंजी प्रेमी और प्रांती मंती जहार खंड विहार शुनिल जी अजविरा इन शवी को और साथ में हमारे मनोजी कनोज जो की शवी को इस महा अरुष्टान में एक बहुत अच्छी राशी क्राप कुई हैं और उस राशी का चेक लगवग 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 ने पूरी इंक्यावल लाख रुपे की राशी का चेक आज शुर्दार तारी वजाकन का शम्मान करें ओ देखो भाई आप लोगे ने तो केवल बोलाई है और आपकी बोली की आधार पर गुनायतन ने सौप दिया क्योंकि जीव दया के कारे में एक शनका भी विलंब नहीं होना चाहिए तो गुनायतन ने आपके बिहाब पर दिया है इसने जिसने बोला है सबसे पहली प्राश्विक्ता में जीव दया का अपना द्रब देना और जितना आपने बोला उससे ज़्यादा गुनायतन ने दिया है और ये गुनायतन की हमेशा परिपाटी रही है और मैं हमेशा धार्मी कायोजनों में लोगों को ये प्रेरित करता हूँ कि इस तरह का कायर करें और तुरत द्यान महा कल्यान को अपने जीवन का आदर्स बनाएं देवदे महा संग के लिए मैं ये कहूंगा कि अपने कायर को इसी तरह और सुचालू करते रहे ताकि अधिक से अधिक गौव सर्रक्षन मिल सके और अपने उद्देश को आगे बढ़ाया जा सके चलिए नमोस्तु गुरुवर अभी तुरद आननजी फ्रांस का तुरंद फोन आयता अभी दो मिनट पहले आपसे आशिरवाद मांगाए गुरुवर आननजी फ्रांस का फोन आयता गुरुवर प्रस्न मेरा गुरुवर गुनायतन की महिमा और आपके चर्णों में जब आता हूँ तो उसका अनुभव से संबंदित है दो लाइन में प्रस्न है चोटी से लाइन में कि आपके दर पे आने से पहले में बड़ा कमजोर होता हूँ लेकिन आपकी दहलीज छूते ही मैं कुछ और हुआ करता हूँ इतनी पॉजिटिव एनर्जी आ जाती है इतना शखरात्मक लगता है ये गुरू अरही आपका चुम्ब की ब्याक्तित हुए ये क्या है करामात है क्या क्या है क्योंकि कभी-कभी मेरे आजकाल इंदिनों सपनों में गुनायतन और आप बराबर आते हैं ये क्या है मुझे बहुत तकलीफ होते हैं इसको समय से मुझे दुख भी होता है मुझे दुख इस बात कहोता है कि तुम लोग खिच के आते हैं तो चले क्यों जाते हैं मैं चाहता हूँ ऐसे खिचों के चिपक ही जाओ जाने का ही काम नहीं तो मुझे लगता भी पावर और बढ़ान नमस्तु गुरुवर्ण उसके बाद महाराजी का आशिरवाद चाहूंगा उन इवाशातियों के लिए जिनर इस महानुस्टान में बहुती बड़ा सयोग दिया है शीमान प्रमान सगर शेवाशंग ललित पूर एक प्रशने करिए बोलो नमस्तु गुरुवर्ण नमस्तु गुरुवर्ण मेरे मन में एक सवाल है कि आजकल थोड़ी सी भी प्रतिकूल प्रसीतियां होते ही लोग आत्मात्याइं करते हैं और इंदीनों बहुत हो रहा है ये सब तो जब मर्त्यू निश्चित है तो फिर ऐसा क्या कारण होता है कि व जब मरना होंगा तभी मरूंगा तुसके हुम क्या कहें तुसके हम क्या कहें तो पहली बात, आत्म हत्ता एक प्रकार की हत्या है श्वैयम की, अर हत्या स्वा की हो या परकी हत्या हत्या है और हमें ऐसे किट्त्यों से बचना चाहिए, ऐसा कृत्त करने से मनश अपना घोर पतन करता है उसे वही पाप भूगने को मिलेगा जैसे किसी दूसरे इंसान की हत्या पर होता है इसलिए ऐसे कृत्यों को कतई पूत्साहित नहीं करना चाहिए इस से रुखना चाहिए श्री प्रमान शागर सेवाशंग ललितपुर के शवाशाती एक प्रस्ण के लिए और इसके बाद आमनतित करूंगा हरक गंगवाल गया नमोस्तू मरासी नमोस्तू गुर्देव इंसान के नाम की पहचान स्रीशी मान से शुरू होती है परंदू उसके बैक्तित की पहचान उसकी जवान से होती है तो जवान में किन बातों का देहन रखना चाहिए जो हमारे नाम का मान और हमारे बैक्तित की सान दोनों बढ़ा दे जवान में किन बातों की सालथानी रखनी जिससे हमारी नाम और वेक्तितकी सान दोनों को ठीक बनाए रखें कुछ मत करो जहान में जैसी लोच है वैसी लोच अपने जीवन में बनाए रखो, बैभूहान में बनाए रखो जहान में तल्खीने रखो तो सब ठीक हो जाए नमुस्तु बुड़ देखें नमुस्तु महराज जी, करोद कसाय तो हमारी पकड में आ जाती है, करोद कसाय तो हमारी पकड में आ जाती है, लोग भी कुछ कुछ समझ में आ जाता है, और परमानो मया की पहचान कैसे करें, और जैसे करोद करना कभी-कभी अच्छा होता है, तो बाग्या बागी कसाय भी कर जब हम आएच्य मान जड़ेते हैं चारो कसायो को अच्छा आएच्ये जड़े हैं अःच्ये मान तूम काम कि आएच्ये यह लोग ज़िए अग्ष्या पटिया कर नहीं तू वोफ डिखलम लगाते है उच्छा है क्योंकि हमारा टारिगत अच्या है और तुम लोग इह उ झायों भूर अधनIA करने के लोब लेकर यह तूह झायों तो एभी अफ्छा है ऊच्छा अच्छा और वुर्य कर चीजे नहीं होती हमारे मन काधि़ आपन voucher और महराजी हम लोग एकार कर रहे हैं इसका हम लोगो क्या फल मेलेगा बिल्कुल अभी शेवा कर रहे हो ऐसे आगे बढ़ते रहो कि लोग तुम्हारी शेवा करें नमोस्तु भाराज जी रम्य गंगवाल गया उष्किवाद त्यारेंगे हमारी एक बार इस युको का खड़े हो जाए सामें जोरदार करतल भनी से स्वागत चरे आप लोग देखते हैं यह सारे युवा लगभग सौ सदस्च्च हैं इनके पूरे के पूरे श्रंग में और सम समयर इस बार तो साइद एक शत्तिस गर से भी आया है हाँ हटा और शत्तिस गर से चिर्मिली तो यह यह ग्रूप है और अपता सब काम छोड़ करके आते हैं सब के अपने ब्यापार ब्योशाय और पढ़ाय लिखाई हैं लेकिन आप लोग इनकी सेमाएं देखते हैं पूर गर्णाड़ करता हुआ है श्रुब श्रुब तो इन पर इक अथाई का मैं आठ दिन का उपवास कर लेती हूं शिकर जी जाकर पर हम लोग ने बुला नहीं आप जाओ क्योंकि अभी हम लोग का स्कूल भी खुलने वाला था तो इसलिए हम लोग ने मना कर दिया हम लोग थोड़ा से नराज हो गए थे तो मम्मी ने फिर जा कि पापा से पूछा कि क्या मैं चले जाओ तो पापा भी बोले नहीं अभी तुम मज जाओ तो फिर मम्मी बोली कि अश्टिमी का मैं एक दिन का तो पुवास कर लूँ तो जब मम्मी ने अश्टिमी का एक दिन का पुवास किया उसके अगले दिन मम्मी ने एक और पूछा रिक्वेस्ट किया कि मैं एक बाद प्लीज जाओं तभी भी हम लोग नरास्त पर मम्मी ने कैसे तैसे करके मम्मी हम लोग को मना ली और मम्मी शिखरजी आ गई तो महराश्री आपके आशिरवात से मम्मी इतना कर ली तो जैसे जैसे दिन बढ़ते गया हम लोग अपना गलती का रिलाइज हो गया कि हमको मम्मी को नहीं बोलना चीए था हम लोग को मम्मी को नहीं बोलना चीए था कि आप मत जाओ तो महराश्री इसमें हम लोग को क्या पाप लगेगा और महराश्री उपुवास करने का हमारे जीवन में हमको क्या पुन्ने मिलता है देखो, मम्मी ने उपुवास का भाव किया और तुम लोग ने रोकने की बात की ये सब ही करते हैं क्योंकि सब डरते हैं लोगों वालगता है कुछ हो गया तो क्या करेंगे, हिम्मत जल्दी नी होते हैं लेकिन अजिकु विखियास करकी अगर कोई विक्ति अच्छ कायर करता है तो उसको उच्छ साहित करना चाहिए और अगे बढ़ना चाहिए समझ गया? आगे बढ़ाने का फल अच्छा मिलता है, उसकी तरफ हमारी हमेशा दिष्टी होनी चाहिए, उसमें कोई कोई कोर गसर नहीं होना चाहिए, आपने पुछा उपवास करने का फल क्या होता? उपवास करने से मन की सुध्धी होती है, यदि इवेक्ति विसुध परिवर्तित हो जाते है, हाँ, केवल भूके रहने का नाम उपवास ने है, उपवास के बाद पूरी तरह से अपने मन को विशुधी में लगाए रखना ही, सबसे बड़ा लक्ष होना चाहिए, और ये बड़ी पशनता का विशह है, आठ दिन तक खाए पिये हैरान थे, ल अभिलाश्या जेन दिल्ली उसके बाद पियारेंगे, पी-एम भानेंज, गुनायतन चस्टी, मलाड, मुंबई नमस्तु महराज जी महराज जी, मैं दिल्ली से हूँ, मैं एक डॉक्टर हूँ, और अभी मेरे साडू भाई ने भी साइन्स की बात की थी, हमको ये पड़ा भी है, और देखा भी है, जाना भी है, कि फोट सेंचरी से पहले, हम सब लोग एकी थे जेन, चाहे तेरा पंती हों, चाहे बीस पंती ह हों, चाहे श्यतामबर हों, चाहे दिगंबर हों, उसके बाद ऐसा हुआ कि हम विभाजत हुए, लेकिन आगे हम आपके माद ही हम से ऐसा क्या कर सकते हैं, कि हम सब एक हो जाएं और ये कोई माइनॉरिटी स्टेटर्स जो हमारे उपर लगा हुआ है, ये हट जाएं, देखे ये सब सभाविक है, कोई पेड होता है, पेड उपता अकेला है और उसकी ब्राँचे छ्ष फैलती कहीं नहीं, भूलियो, तो पेड जितना बड़ा होगा, और उसकी ब्राँचेज उतनी होगी, भू हो फैलेगा। और कभी कभी ऐसा होता है, आपने देखा भी होगा, मेने में भी देखा है, कई पेड ऐसे होते हैं, किसी ब्रांच में तो फल लगे दिखते हैं, कोई शूखा भी दिखता है, तो यह सोहाविक है, है जड़ेक, तो अलग अलग निकले हैं, और उशी से उस कूरे पेड की शोगा है, तो मैं तो यह कहूँगा, कि आज जैन धर्म में, जैन परंपरा में जितने भी पंथ हैं, परंपराएं हैं, वह सब जैन धर्म की ही साखाएं हैं, मूल पेड एक है, साखाओं को देखकर मत उल्जो, पेड को देखो, सब को यह सूचना चाहिए, कि सब के सब एक ही पेड की ब्रांच है, हमारा पेड सुरक्षित रहे, और प कि सारी साखाएं सुरक्षित हो, तो सब साखा सुरक्षित रहे, अपने जिसकी जो मानिता रास्ता है, वो उसके अरूप जिये, एक दूसरे को थोपने की चेष्टा न करे, तब हम अपना पात्र प्रसस्त कर सकेंगे, आज हम कहें कि सब जैन के पंथ एक हो जाएं, असंभ क्योंकि सब की अपनी आस्था है, पंथ एक नहीं हो सकते पर जेन एक हो सकते, जब जरूवत पर जाएं, तो मारी कोशिस होनी चाहिए, अपने का मैनोरिटी को हो, मैजोरिटी में कैसे बदे, तो बात बिलकुर सही है, और इस दिशा में हम लोग प्रयास करना चाहिए, दो लोगों को अपनी तरफ जोडने का प्यास करना चाहिए, जैन आचार और विचार को लोगों तक पहुंचाना चाहिए, आज भी जैन धर्म में वो ताकत है, कि जैन धर्म जन धर्म बनने की चमता रखता है, तो जैन धर्म को जन धर्म बनाने की दिशा में, यदि हम उत्सा परिवार के शीयो शाफ शीमान शुवास जी को वे आएंगे हमारे सभी मंडल पन्यार्जक और इंद नर्णी और जो भी जिनों सयोग दिया है उनका आभार वेक्त करने के लिए मैं अमत्रत करूँगा गुणायतन के शीयो शाफ शीमान शुवास जी परम पूजे गुरुदेव के चरणों में शाफ शात नमन बंदू इसके पहले कि मैं आभार प्रदर्शन करूं सबसे पहले मैं आप लोगों से छमा चाहता हूं उन सब कलतियों के लिए जो हमारे गुनायतन परिवार की तरफ से या हमारे सहयोगी की तरफ से आपकी विवस् बनाने में अपना पूरे युगदान देने का प्रियास किया फिर भी मैं जानता हूं कि कुछ न कुछ कमी हमेशा रही जाती है तो इसके लिए मैं सभी से शमा मांगता हूं और सभी से निवेदन करूँगा कि आप अपने सुजाव अवेश्य दे कर जाएं ताकि अगली ब दान हो नहीं सकता था लेकिन मैं अपने आभार की श्रंखला को शुरू करूँ चुकि श्रंखला काफी लंभी है इसने में कागज का साहरा लूँगा सबसे पहले मैं परम पूज गुर्देव के चोड़ों में साधन नमन करते हुए आभार प्रकड़ करता हूं आप ही की और आप ही के आभार से ये कारेकरम हो पाया और आप इतना सब लोग जूड़ पाएं और ये संस्था में एक ऐसा अच्छा उत्सव जैसा मातामन बन पाया बुर्देव आपके चोड़ों में शस्षत नमन उसके बाद हमारे भाया जी जो सबसे बड़ा जिन्होंने इतना परिश्रम किया और पूरे प्रोग्राम के सुतधार हमारे भाया जी है और उन्होंने इतने दिनों तक इसके योजना बनाई और इसका अंडिदेशन किया हम उनके बहुत-बहुत आबारी है